हज़बन और वाइफ वैकेशन में जाने के लिए शिप में बैठते हैं पर इस शिप में ही वाइफ किर्णाप हो जाती है आज की मूवी ट्राफिकर ये 2012 की कोरियन थ्रिलर मूवी है ये मूवी हुमन ट्राफिकिंग पर बेस्ट है ये मूवी आपको फर्स्ली स्लो लग सकती है पर इसमें जो ट्विस्ट आता है ये अनिमेजनिवल है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और मैं शीप पर एक खुन से लटपत हुआ आत्मी डेक की तरव जाता हुआ दीखता है ये डेक पर आता है तो सब लोग उससे डर जाते है ये नेकेड भी होता है इसके पीछे कुछ लोग भागते है ये उसे रोकना चाहते है ये जो लोग इसके पीछे है ये एक्च्छल में इसकी औरगन सेल करने वाले है इनसे भाग कर वो डेक तक आता है और डेक पर पुली यहां किंडाइब करने वालों में हमारा एक मेन कारेक्टर भी था इसका नाम होता है यंग ग्रेडिट्स रोलते हैं और हमारी मुवी अब तीन साल बात स्टार्ट होती है एरपोर्ट के सब चीज़े हमें दिखाई जाती है करस्टाउन से यह सब हम देखते है उसके बाद हमारा मेन कारेक्टर यानि कि यंग इसे एक लड़की से प्यार होता है यह इस एरपोर्ट के क यूरी के फादर का ट्रांस्प्लांट होने वाला था पर अब हॉस्पिटल स्टाफ यूरी को कह रहे हैं कि यह हो नहीं पाएगा यूरी कहती कि ऐसा कैसे हो सकता है अभी अभी तो आपने कहा था कि हो सकता है यूरी डॉक्टर से पूछती है पर डॉक्टर भी उसे इग्न यंग के आदमियों से पैसों के लिए जगड़ रही होती है यंग जब वहाँ पोचता है तो सर्फ मेरे लिए ही काम करो यंग पहचान गया होता है कि इसने और भी चीजे इंपोर्ट एक्सपोर्ट की थी यंग ने इसे एरपोर्ट पर देख लिया था और इसके पास और भी क आकर यह कर सकती है पर यह हो नहीं पाएगा नेक्सिन में यंग उसके बॉस के साथ दिखाया गया है उसका बॉस जो है इसे और एक काम देना चाहता है यह हुमन ट्राफिकिंग का ही काम है पर यंग इसे करने के लिए रेडी नहीं है वो फिर से काम नहीं करना चाहता यह इ पर पुलिस इसे पकड़ लेते हैं यंग के बॉस ने ही करवाय होता है क्योंकि वो उसके लिए काम करें अब हमें एक इंशॉरंस एजन्ट दिखाया जाता है यह भी हमारे मेन क्यारेक्टर है इसका नाम होता है संगो उसका वरक कंप्लेट करने के बाद अपनी बीवी चीही क के लिए झाएना जाना चाते है जिह एक आर्टिस्ट होती है और बहुत ही है निटसट्री यंग अप चीट जाता है वो कहते हैं, तुम्हें क्या लगता है, कि मैं रिटार्डेड हूँ, मैं पागल नहीं हूँ जब मैं तुम्हारे साथ होता हूँ, जब तुमसे बात कर रहा होता हूँ, तभी ऐसा भरता हो करता हूँ मैं इसे जनरली बहुत ही confident हूँ पर तुम्हारे सामने सब गलबड हो जाती है यंग फिर गुस्से में यहाँ से चला जाता है यंग को जब पदा चलता है कि उसका सब सामान पकड़ा जा चुका है तो अपने boss के पास हो जाता है इसे बहुत मारता है बॉस कहता है कि फिर में क्या करता तुम मेरा काम कर ही नहीं रहते यंग अभी भी नहीं मानने वाला तो बॉस कहता है कि तुम यूरी के लिए करो उसे बहुत सारे पैसो की ज़रूरत है अब यूरी के लिए ये काम करने के लिए यंग रेडी हो जाता है यह हमेशा ट्राफिकिंग शिप पर ही करते है तो इस शिप पर कस्टम वालों को शिप के स्टाप को इन सब को यंग जाकर पैसे देख रहाता है इसके बाद हमें देखता है कि यंग एक डॉक्टर के पास आया हुआ है ये डॉक्टर इन्हें ट्राफिकिंग में हेल्प करता है लोग के औरकन निकालने वाला यही होता है यंग जाकर इसे भी पैसे देख रहाता है इसके बाद हम देखते हैं ये सबouse शिप में जाने के लिए रेडी हो जाते हैं याँ अपने दो आदमी और डाक्टर के साथ शिप में चट जाता है यहाँ में संघो और जही ये दोनों हैपेली शिप में जा रहे हैं इफाकेशन के लिए बहुत यह excited है, इसके बाद हमें यंग का flashback दिखाया जाता है, यंग ने पहली बार ये काम किया था, ये भी यूरी के लिए ये किया था, उसे अपने फादर के लिए पैसे चाहिए थे तो यूरी ने उसके बास से पैसे लिये थे, यंग ने यूरी को help क करने के लिए ही पिछला काम लिया था इस शिप पर यूरी और उसके फादर भी होते हैं यूरी को यंग के बास करने लग जाती है तो अब उसके फादर को लेकर वह शिप में जा रही होते यह सब चायना जा रहे है चीही को उसका रूम बहुत पसंद आता है रात में हम देखते है कि चीही डेक पर आती है वहाँ यूरी भी खड़ी हुई होती है यह दोने एक दूसरे से बात करने लग जाती है वो किसके साथ आई है एक दूसरे को बताती है चीही के हैर्स हवासे बहुत ही उड़ रहे होते है तो यूरी उसका हेरबैन उसे देती है यंग काद में डॉक्टर के पास आता है और उसे कहता है कि जादा कुछ पीना मत पिशली बार डॉक्टर पी रहा था इसी वज़े से गड़वड हुई थी इस शीव पर यंग और यूरी एक दूसरे से मिल जब यह बाहर जाता है तब ही हम देखते हैं कि यंग और उसकी सब टीम चीग को किड्नाप करकर लेकर जाते हैं वो उसे बेहोश करकर पात में लेकर आते हैं यह बहुत ही बड़ा रूम होता है जहाँ पर वो अपना काम कर सकते हैं संगो बहुत ही डर जाता है सब जगा ड को यूरी। चेर में किसी लड़की को करने लग जाती है। अब बातरों में यंग चिही की सब और गालने वाला है। यंग जब चिही को देखता तब उसे पहचान जाता है। अब इसे flashback में आताता है कि तीन साल बहले जो आत्मी मरा था ये इसकी sister है यंग बात्रूम से बाहर निकलता है आजपास कोई है तो नहीं जो इन पर नज़र रख पाए इसके सब वो ध्यान रख रहा होता है ये उपर चड़ कर जाता है तब इसे मालूम होता है इस संगो और यूरी ये दोनों चीही को ढून रहे है यंग अब सावधान हो जाता है डॉक्टर ऑपरेशन के लिए रिडियो होता है पर तब चीही कॉंशियस में आ जाती है वो चिलाने लग जाती है ये चीखे संगो और यूरी सुन ले थी है ये चीखो को follow करने लग जाते है यंग इन्हें रोकने के लिए बीच में ही टकरा जाता है ये जल्दी से जाना जाते है पर इन्हें वो रोकता है यूरी से कहता है कि तुम तो किसी आदमी को date नहीं कर रहे थी अब ये कोन है यूरी कहती है ये ऐसा कुछ भी नहीं है संगो कहता है क्या तुमने विल्चेर में किसी को देखा है ये कहता है कि नहीं मैंने एक 80% सी लड़की को देखा है यूरी को अभी भी उताना मार रहा होता है संगो और यूरी बात्रूम से आवाज आ रही है यह figure out करते है यह आगे जाते है पर यह door locked होता है डॉक्टर और यंग के आदमी को पता चल जाता है कि कोई तो यहाँ है वो जली से चीहिक उठाते और वहाँ छिप जाते है यंग संगो को रुकने के बहुत ही कोशिश करता है वो कहता है कि लगिज रूम से आवाज आ रही थी पर यह रुकते नहीं संगो जब बात्रूम में घुसरा होता है तो यंग का आदमी नेकड होकर बाहर आता है यह कहते है कि तुम यहाँ क्या कर रहे थे याद में कहता है कि मैं तो नहा रहा था संगो कहता है कि क्या तुमने विल्चेर में किसी को देखा है याद में कहता है कि ये मेंस वाथरूम है यहाँ कैसे हो सकती है संगो फिर भी अंदर जाकर देखना चाता है वो अंदर जाता है पर सब लोग छिपे हुए होते हैं ये किसी को भी ढोन नहीं पाता संगो अब लगेज रूम में जाना जाता है पर स्टाफ अब उसे कॉपरेट नहीं खरा उसे इसके परमिशन नहीं देता संगो बहुत इचीट जाता है पर इसके लिए वो कुछ कर भी नहीं सकता यूरी की फादर की दवेद जरा खराप हो जाती है तो उसे कॉल आ जाता है संगो को छोड़ कर वो चली जाती है संगो को अभी भी लग रहा होता है कि पाथरों में कुछ गड़बर हो रही थी जब वो वहाँ जा रहा होता है तो यंग का आदमी एक बड़ी सी चीज लेता है इसके सरबर मारता है पर इसे ब्योश कर देता है इसके बाद हम देखते है कि चीज का आपरेशन हो चुका है और चीज की बोड़ी वो एक बैग में डाल रहे है जब सुबह होती है तो संगो अपने रूम में उठता है फिर से सब लोगों से वो इंक्वारी करने लग जाता है पर कोई उसे कही भी नहीं मिलता अवे चायना में पोच चुके यंगो फिर से यूरी से मिलता है यूरी को कहता है कि ब्लेज मेरे साथ पुलिस टेशन में आओ तुम विटनेस थी तुम गवाई दे सकती हो यूरी को अपने फादर को उपरेशन करवाना है उसके पास टाइम नहीं है तो वहाँ से वो चली जाती है संगो बहुत ही रोता है अब हम देखते हैं कि सब लोग शिप के कस्टम्स में आ चुके हैं यहाँ पर एक औरत के पास इन सब लोगों ने और्गन्स दे दिये है इन्हें एक लोकर में गाड़ी की चावी भी मिल जाती है जैसे वो यहाँ वाँ जा सकते है इनके पास पैसु का एक बड़ा सा बैग होता है जो चायना को ओफिसर को देना चाते है यह बाहर जाते है जिस गाड़ी को उन्हें असाइन किया होता है इसके डिक्की में वैसे रख आते है यह औरत जब कस्टम्स में पोहुचती है तब उसके बास और्गन्स होते है यह पकड़ी जा सकती है पर जो ओफिसर होता है इसे चेकी नहीं करता इस ओफिसर को पहले ही कॉल आ चुका होता है कि पैसे सब मिल चुके है अब यह सब सक्सेसफुली वहाँ से निकल जाते है संगो पुली स्टेशन जाता है और इसकी कम्प्रेट करना चाता है सब रेकॉर्ड जब निकाले जाते है तो संगो अकेला ही आया था यही रिकॉर्ड होता है संगो का कुछ भी दिमाग काम निकल रहा होता इसके बाद हमें फिर से तीन साल पहले का फ्लैश बैक दिखाया जाता है यंग के फ्रेंड ने यंग को बजाने के लिए अपने आपके कुर्बानी दे दी थी उसकी एक सिस्टर भी थी यही चीही है यंग का फिर्ण मर गया तो उसके बाद फ्यूनरल पर चीही को सब पैसी यंग जाकर देखकर आया था फिर से हम ब्रेजन देखते हैं और यंग टैक्सी में होता है टैक्सी में उसे गैंग का एक आदमी लेने के लिए आयो हुआ होता है इस आदमी को कौल आता है उसे कहा जाता है यंग को अब उसे मार देना है यंग को भी शक चला जाता है डॉक्टर उसकी हाई गल्फरन होती है तो उसे असाथ चला जाता है यंग और उसका ड्राइवर जब आगे जाते है तब एक गलत रास्ता ले रहा होता है यंग जब इसे पुछता है तो कोज़े बोल नहीं रहा होता तब यंग इसे मारने लग जाता है यंग इसे मार कर गाड़ी से बाहर फिक देता है और खुद गाड़ी चलाने लग जाता है इसके बीचे सब गुणने लग जाते है यंग वहाँ से जल्दी से भाग जाता है यंग के दो आदमी हमें रिवर के पास देखते है इसमें से एक बहुत ही भोला होता है इसमें से एक भी रिवर में डाल देता है इसके बाद हम देखते हैं डॉक्टर के पास चीही की बॉड़ी है वो अपनी गर्फेंड के साथ उसके घर पर आया हुआ है जब दोने इंटिमेट होते है तब चीही बॉड़ी पैक से बाहर निकल जाती है वो अभी भी जिन्दा होती है कि कॉल जाती है पर डॉक्टर इसे स्पोट कर लेता है और उसका कॉल बन कर देता है डॉक्टर केता है कि तुम्हारा लग अच्छा है यंग बुरी चीज़े करता है पर वो दिल का साफ है एक्चुल में यंग को ये काम नहीं करना होता तो डॉक्टर से मिलकर जीही को बचाने का उन्होंने किया होता है वो उसे प्रिटेंड करते है कि जीही मर चुकी है पर जीही को अब वो बचाने वाले होते है हमने अभी अभी देखा कि जुन ने उसके फ्रेंड का मर्डर कर दिया है यंग के बॉस ने जुन को कॉंट्रेक्ट दिया था कि अगर यंग ने उसे डव आगी चल कर वो ऑपरेशन टेटर में देखता है तो वहाँ जी ही होती है जी ही को अब मार दिया गया है और उसके सब ओर गन्स निकाल लिये गए है पीछे से हमें संहो आता हुआ दिखता है यंग ने संहो को एक नोट दी ती जिसमें लिखा हुआ था कि जी ही अभी भी जिन तब सब लोगों के उसके पास details होते है इसके अच्छे context भी होते हैं जिसे और गन्स निकाल कर एक अच्छे प्रैस बेच सकता है यंग सब्राइस होता है कि संग हो यह सब कर रहा था संगो कहता है कि तुम तो बहुत ही sensitive निकले यंग कहता है क्या तुम अपने आपको human समझ सक हम दोनों जाड़ा अलग अलग नहीं तुम पैसों के लिए चीज़े भेशती हो तुम्हें और डाल्ते हैं अब यंग इससे बाइने लग जाता है और वहाँ जून आ जाता है जून और यंग की इन-दोनों के बहुत fight होती है यंग जून पर भारी पढ़ता है और उसे एक chance देता है कि वहाँ से चला जाए पर जून मानदा ने जून फिर से यंग को मारने के लिए आता है तो यंग उसे अंधा कर देता है संग के पीछे पीछे यंग पार्किम में आ जाता है संग गाड़ी में होता है तो यंग उसके गाड़ी से चिटक जाता है संग का accident होता है और वो भागने लग जाता है यंग भी उसके पीछे पीछे मार्केड में भागता है यंग पूछता है यह सब तुमने क्यों किया संगो कहता है कि पैसे अगर दुनिया में तुमारे पास पैसे होंगे तुम बहुत ही बुरा लगता है और वो खुद कुशी कर लेती है संगो को यह मालूं होता है और वो यंग को बता देता है यंग अब बहुत ही जर जाता है पुलिस की गन लेता है और संगो को बहुत सारी गोलिया चलाता है अब हमें निउस दिखाई जाती है मैं पता चलता है य एकी आदमें से इसे बहुत जादा पैसे मिलते थे यह इन पैसों से बहुत साल तक मज़े कर सकता था इसने चीही का record देखा था और उसे target किया था चीही wheelchair में थी क्योंकि संगो ने ही उसका accident करवाया था उसके बाद संगो उसे मिला और उससे वो प्यार करता है इसका उसने pretend क किया इससे शादी भी कर ली और ship पर लेकर आया इसके बाद चीही जब गायब हो चुकी थी तो वो उसे ढूंड रहा है इसका सिर्फ प्रिटेंड कर रहा था वो प्रिटेंड कर रहा था क्योंकि अगर उसकी वाइफ ऐसे गायब हो गए तो सब लोग उससे question पूछेंगे इससे बताने के लिए कुछ न कुछ तो जाईए कि इसने effort किये थी उससे ढूंडने के लिए पर वो करने पाया जही गायब हो गई है यह report करवाने के लिए वो पुलीस के पास गया था उसने पहले ही सब records मिटा दिये थे पर यह सिर्फ वो confirm करना चाहता था अब पुलीस को यह सब पता जल जाता है और इनका scandal खतम हो जाता है इसके बाद credits रोलते है और हमें दिखाया जाता है कि insurance company में संगो के लिए जो काम कर दी थी वो आई हुई है यह वहाँ से रेकौस निगालती है और एक बड़े अमीर आदमी के पास हुआती है यह actual में इस सब operation का boss है और अभी भी intact है इसके पास हमें एक आदमी दिखता है कि जिसका पेर तूट गया है यह संगो ही होता है संगो अभी भी जिन्दा है यह यह movie end हो जाती है यह ने बहुत try किया कि संगो और इस operation को पकड़वा सके पर इसके पीछे बहुत ही बड़े बड़े लोग का हाथ है उनक को कोई कर भी नहीं सकता इस movie में हमें real world की dark reality दिखाई गई है तब वीडियो हम यही खतम करते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी एसी movies लेकर आता रहे तो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइ पर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकन दबाना भी मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब के लिए thank you और आपने आपका खैल रखिये